नमस्कार, अन्नपूर्णा आपकी रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं bread pizza, जो बिल्कुल कम सामान में बनके तैयार हो जाता है। तो आइए हम देखते हैं हमें कौन सा कौन सा सामान चाहिए इसमें। यहाँ पे मैंने लिया टमाटर, जिसकी मैंने पतले पतले स्लाइस काट लिए, इसके जो बीज थे वो मैंने निकाल लिए। शिमला मिर्च, यहाँ पे मैंने पनीर के इस तरह से चौकोर क्यूब कर लिए, रफली प्याज चॉप कर लिया है। यहाँ पे मैंने ब्राउन ब्रेड लिया, आप वाइट ब्रेड ले सकते हैं। Cheese, sauce, chilli flakes, oregano, काली मिर्च, नमक। यहाँ पे हम बना रहे हैं पिज़्ज़ा सॉस, जिसके लिए मैंने यहाँ पे सॉस लिया है, जिसमें मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स। टेस्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कभी या ज़्यादा इसमें चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं। ओरेगेनो आप इसको स्किप भी मार सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। ब्लैक पेपर और नमक बिल्कुल थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और लीजिए हमारा पिज़्ज़ा सॉस जो है वो बन के तैयार हो चुका है। आप इस तरह से घर में इसको बिल्कुल कम सामान में बन के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ब्रेड ली है, यहाँ पे मेरे पास एक कटोरी है, मैं इसी को दबा के इसकी इस तरह से इस तरह से गोल मैंने काट लिया है। ये चारों तरफ का किनारा है, ये मैं गिराऊंगी नहीं, ये हम दूसरी चीज़ में यूज में ले लेंगे। इसी तरह से मैंने सारी जो ब्रेड है वो काट ली है। इस पर लगा लेती हूँ पिज़्ज़ा सॉस। इसी तरह से मैं सारी ब्रेड पे पिज़्ज़ा सॉस लगा लेती हूँ। पिज़्ज़ा सॉस मैंने लगा लिया है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को इस तरह से हम इस पर रख देते हैं। टमाटर, प्याज, पनीर। आप एक बार इस तरह से बना के देखिए, आप बाहर का जो पिज़्ज़ा है वो खाना भूल जाएंगे। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। मैंने सारी जो सब्जी है वो ब्रेड पे लगा ली है। यहाँ पे मैंने चीज़ ली है, जो होममेड चीज़ है, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और इस तरह से सारी ब्रेड पे मैं चीज़ लगा देती हूँ। ब्रेड हमारी तैयार हो चुकी है। यहाँ पे डाली chilli flakes, oregano, black pepper और ब्लैक नमक सारा जो मैं इसी के ऊपर डाल देती हूँ। टेस्ट के हिसाब से आप इसको कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। चढ़ा दिया पैन। ये मैंने बटर लिया है, पलटे की सहायता से इस तरह से इसको चारों तरफ फैला देती हूँ।
जो Pizza है वो मैंने पैन में रख दिया है। पाँच से सात मिनट इसको इस तरह से ढक के पका लेते हैं। गैस की फ्लेम मैंने बिल्कुल कम रखी है। चीज़ मेल्ट ना हो जाए तब तक हमें इसको पकाना है। सात मिनट हो चुके हैं। मैं एक बार इसको देख लेती हूँ कि नीचे से सिका है कि नहीं। आप देख सकते हैं नीचे से बिल्कुल अच्छे से सीख चुका है और चीज़ भी हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसको मैं निकाल लेती हूँ एक ट्रे में। झटपट बनने वाला नाश्ता आप इस तरह से बना के खा सकते हैं। बच्चों को भी बेहद पसंद आएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.